ये फ़ोन 2020 में लॉन्च हुआ था but even in 2024 people still want to buy this phone. ये है सैमसंग गैलेक्सी S20 का Fan Edition. इसको मैं पिछले ढाई साल से यूज़ कर रहा हूँ। इस वीडियो में मैं इसका आपको long term review दूंगा और कुछ क्वेश्चन जो लोगों के दिमाग में आते हैं, जैसे कि ये फ़ोन 2024 में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, और लेना भी चाहिए तो इसका प्राइस क्या होना चाहिए, किस प्राइस रेंज में लेना चाहिए इसको। तो ये सारे क्वेश्चन मैं इस वीडियो में कवर करूँगा। इसके long term review से पहले मैं आपको इसकी एक छोटी सी हिस्ट्री बताना चाहता हूँ कि Fan Edition की शुरुआत कैसे हुई थी। Fan Edition की कहानी की शुरुआत 2016 में गैलेक्सी नोट 7 के रिलीज़ के साथ शुरू होती है, लेकिन रिलीज़ के कुछ टाइम बाद ही सैमसंग के लिए नोट 7 एक बुरे सपने की तरह बन चुका था, क्योंकि नोट 7 में आग लगने की कई जगह से रिपोर्ट्स आने लग गई थी। ये प्रॉब्लम दोस्तों इतनी सीरियस हो गई थी कि यूएस की फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने नोट 7 को फ्लाइट में ले जाने से ही बैन कर दिया था। प्रॉब्लम एक्चुअली फ़ोन की battery में थी, तो सैमसंग ने सारे फ़ोन्स को रिकॉल किया और नोट 7 को डिसकंटिन्यू कर दिया। लेकिन सैमसंग के कुछ लॉयल फैंस थे जिनको कि ये फ़ोन अभी भी खरीदना था, तो सैमसंग ने क्या किया, जो बचा हुआ लॉट था नोट 7 का उसको वापस से लॉन्च कर दिया 2017 में, पर इस बार उसका नाम रखा Samsung Galaxy Note Fan Edition FE। तो Fan Edition की शुरुआत दोस्तों ऐसे हुई थी, लेकिन इस बार सैमसंग ने उसकी battery की टेस्टिंग बहुत अच्छे से की थी ताकि लोगों के दिमाग में डर ना रहे पहले की तरह। तो ये थी दोस्तों एक छोटी सी हिस्ट्री Fan Edition की। अब बात करते हैं S20 FE के long term review की। इस फ़ोन में आपको मिल जाता है Snapdragon 865 प्रोसेसर। सैमसंग ने इसको पहले एक्सिनोस 990 प्रोसेसर के साथ भी लॉन्च किया था, लेकिन उस समय इसमें बहुत हीटिंग इश्यूज आते थे, इसलिए इसको डिसकंटिन्यू कर दिया था। अब बात करें ढाई साल में दोस्तों, ढाई साल में मेरे को इसकी Performance में कोई भी इशू नहीं आया। अभी जो मेरे डेली टास्क है वो बिल्कुल ईजिली ये हैंडल कर लेता है। और बात करें गेमिंग की, तो गेमिंग भी एक अच्छे लेवल तक ये हैंडल कर लेता है। इस फ़ोन में आपको मिल जाती है एक बहुत ही शानदार Display, 6.5 इंच की super AMOLED display with 120 hertz refresh rate. दोस्तों बात करें, अभी भी आप इसको किसी भी 25 से 30 हज़ार के फ़ोन से कंपेयर करेंगे, स्टिल इसकी Display जो है बहुत ही शानदार है। और प्रॉब्लम तब आती है जब थोड़ी सी हार्श सनलाइट होती है, तब इसकी थोड़ी सी विजिबिलिटी मेरे को कम लगती है। बाकी Display में मेरे को कोई इशू नहीं है, Display इसकी बहुत ही ज़्यादा शानदार है। अब बात करते हैं दोस्तों इस फ़ोन के camera की, जो कि बहुत बड़ी खासियत है इस फ़ोन की। इसमें आपको मिल जाता है 12 मेगापिक्सल का मेन camera, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो camera. और जो फ्रंट camera इसमें आपको मिल जाता है वो मिल जाता है आपको 32 मेगापिक्सल का। तो camera दोस्तों स्टिल बहुत impressive है इसका। मुझे फ़ोटोग्राफी का बहुत शौक है और ये फ़ोन बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ निकाल के मुझे दे देता है। तो मैं आपको कुछ सैम्पल्स भी दिखाता रहूँगा, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि इसका camera कितना अच्छा है।
Video recording की बात करें तो दोस्तों फ्रंट और बैक camera दोनों से आप 4K 60 FPS तक शूट कर सकते हैं और इसमें OIS का सपोर्ट भी मिल जाता है आपको, जिससे कि वीडियोस काफ़ी स्टेबल बनती हैं। अभी मैं अल्ट्रा एच डी थर्टी एफ पे शूट कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं इसकी recording कैसी हो रही है। जो वॉइस आप सुन रहे हैं वो भी इसके नॉर्मल माइक से ही आ रही है, फ़ोन के माइक से आ रही है। उर्वशी आ, उर्वशी, आप इसमें स्विच भी कर सकते हैं, देख सकते हैं ये वाइड एंगल में चला गया। उर्वशी, हाँ, तो आप इसमें काफ़ी स्विच कर सकते हैं। देख सकते हैं नॉर्मल वन एक्स पे है और ये आ गया है थ्री एक्स टेलीफोटो। तो आपको क्वालिटी का आइडिया लग रहा होगा। और अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं वो इसके फ्रंट कैमरे से मैं बना रहा हूँ फोर के थर्टी एफ पी एस पे, और बज रहे हैं दोपहर के बारह। तो आपको आइडिया लग रहा होगा कि ये लाइट कैसे मैनेज कर रहा है। क्वालिटी का भी आपको आइडिया लग रहा होगा थोड़ा थोड़ा। तो आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा आपको घूम के दिखाता हूँ, मैं थोड़ा रनिंग करके भी दिखाता हूँ कि कैसे ओ I S काम करता है इसका। आपको क्वालिटी समझ आ रही होगी। ये है उर्वशी। कैसी उर्वशी? ये ब्लाइंड है, बचपन से ही ब्लाइंड थी ये। चलो बाय बोल दो। आपको दोस्तों इसमें एक और अच्छा फीचर मिल जाता है वीडियो में, जैसे आपको अभी मैं दिखाता हूँ, ये नॉर्मल वीडियो है। ये है दोस्तों Portrait video mode. आप जैसे देख सकते हैं आसपास में ब्लर आ चुका है। सेम चीज़ आपको आईफोन में भी मिल जाती है सिनेमैटिक मोड के नाम से, और सैमसंग में आपको मिल जाती है Portrait video mode के नाम से। तो एक ये फीचर भी मेरे को इसके camera का बहुत अच्छा लगा। एक और फीचर है दोस्तों इसके camera का जो कि मेरे को बहुत अच्छा लगता है, वो है Pro video mode का। जैसे आप मोड में जाते हैं आप देख सकते हैं Pro वीडियो का ऑप्शन मिल जाता है आपको। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिससे कि आप फुल फ्लेक्सिबिलिटी के साथ एक वीडियो को शूट कर सकते हैं। जैसे आपको मैनुअल फोकस का ऑप्शन मिल जाता है, वाइट बैलेंस का मिल जाता है, शटर स्पीड का मिल जाता है, आईएसओ चेंज कर सकते हैं आप। लाइक इसमें देख सकते हैं आप अल्ट्रा एच डी twenty four F P S पे भी शूट कर सकते हैं। नॉर्मल कैमरे से आप सिर्फ थर्टी एफ पी एस और सिक्सटी एफ पी एस पे कर सकते हैं, लेकिन Pro video mode में आप ट्वेंटी फोर एफ पी एस पे भी वीडियोस को शूट कर सकते हैं। तो ये भी एक छोटा सा फीचर है दोस्तों जो कि बहुत हेल्पफुल है अगर आप बहुत ज़्यादा वीडियो शूट करते हैं तो। अब बात करते हैं इस फ़ोन की battery की। इसमें आपको मिल जाती है four thousand five hundred M H की battery, और जो इसका बैकअप है दोस्तों बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपके यूजेज पे। जो मेरा यूजेज है वो बहुत ज़्यादा कम है, लाइक मैं मॉडरेट यूज़ करता हूँ फ़ोन को, फिर भी मेरे को चार से साढ़े चार घंटे का इसमें बैकअप मिल जाता है।
मैं अपने फ़ोन को हमेशा 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट पे रखता हूँ, डार्क मोड पे रखता हूँ और ऑलवेज ऑन Display हमेशा ऑफ करके रखता हूँ। तो आप अभी देख सकते हैं जो इसकी battery हेल्थ है वो भी देख सकते हैं, इसकी अभी नॉर्मल शो कर रहा है। तो टाइम के साथ battery हेल्थ तो ऑब्वियसली कम हो जाती है फ़ोन की। connectivity की बात करें तो एज सच मेरे को अभी तक कोई इशू नहीं आया connectivity से रिलेटेड। इसमें आपको मिल जाते हैं दोस्तों 5G के 9 बैंड्स। मैं अभी एयरटेल की सिम यूज़ कर रहा हूँ और मैं सिटी से थोड़ा आउटर में रहता हूँ। मैं आपको 5G का स्पीड टेस्ट करके दिखाता हूँ कि कितनी स्पीड मिल जाती है इस फ़ोन पे। इसमें आपको कुछ एडवांस फीचर्स भी मिल जाते हैं like wireless charging, reverse wireless charging, IP68 dust and water resistance. तो अब बात करते हैं दोस्तों ये फ़ोन आपको 2024 में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो मैं आपको रीज़न बताता हूँ लेना चाहिए तो क्यों लेना चाहिए और नहीं लेना चाहिए तो क्यों नहीं लेना चाहिए। तो बात करते हैं क्यों नहीं लेना चाहिए आपको, क्योंकि ये फ़ोन हो चुका है बहुत ज़्यादा पुराना। इसमें आपको कोई भी एंड्रॉयड अपडेट्स नहीं मिलेंगे, सिक्योरिटी अपडेट्स मिल रहे हैं लेकिन वो भी कुछ समय बाद आना बंद हो जाएंगे। अब मैं रीज़न आपको बताता हूँ कि ये फ़ोन आपको क्यों लेना चाहिए। अगर ये फ़ोन आपको 20 से बाईस हज़ार में मिल जाता है, अगर आप मोबाइल से बहुत ज़्यादा वीडियोस बनाते हैं, फ़ोटोग्राफी वगैरह में इंटरेस्टेड हैं, तो आपको इस फ़ोन को बिल्कुल कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि इसका camera स्टिल इन 2024 बहुत तगड़ा परफॉर्म करता है। अगर आप किसी भी 25 से 30 हज़ार के फ़ोन से भी कंपेयर करेंगे इसके कैमरे को तो इसका camera बहुत तगड़ा है। तो आपको दोस्तों ये छोटी सी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और सपोर्ट करते रहना। Thank you.